Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Vishwa Jal Diwas के लिए कुछ इस तरह का पोस्टर बनाना सिखाएंगे। अगर आप भी इस तरह का पोस्टर बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो देखने के बाद आप भी बहुत आसानी से इस तरह का पोस्टर बना सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे काम से होते हैं इंप्रेस तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्ट। तो दोस्तों, इस पोस्टर को बनाने के लिए मैंने जो भी बैकग्राउंड इमेजेस, पीएनजी इमेजेस का यूज़ किया है, उन सारे मटेरियल की जिप फाइल का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसमें जो पासवर्ड लगा हुआ है वो पासवर्ड भी आपको इसी वीडियो में दो जगह पे देखने को मिलेगा। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है, तभी आपको पासवर्ड मिल पाएगा। नहीं तो आप कमेंट करोगे कि हमें पासवर्ड मिला ही नहीं है, फिर पासवर्ड गलत है। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है। और दोस्तों, अगर आपको इस पोस्टर का पीएलपी फाइल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे आपको बिल्कुल फ्री में बिना किसी पासवर्ड के इस पोस्टर का पीएलपी फाइल मिल जाएगा। और दोस्तों, इस पोस्टर को बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Pixellab. हो सकता है आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल हो। अगर आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हो और इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। दोस्तों, मेरे फ़ोन में ये एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल है तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ।
Pixellab एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ मिलेगा। इसको डिलीट करने के लिए ऊपर लेफ्ट कॉर्नर पे डिलीट का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ ओके पे क्लिक करके इसको डिलीट कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पहले नंबर पे जो ऑप्शन आता है यूज इमेज फ्रॉम गैलरी, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से ये वाला बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कीजिए और ओके कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और पहले नंबर पे जो ऑप्शन आता है टेक्स्ट का, इस पर आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपको न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा, इस पर आपको डबल क्लिक करना है। इसको इरेज करके हम यहाँ पे टाइप करेंगे Vishwa Jal Diwas. तो चलिए पहले मैं टाइप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। इतना टाइप करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। Then आपको नीचे सेकेंड नंबर वाले टूल पे क्लिक करना है, ए पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे ऑप्शन आता है कलर का, इस पर आप क्लिक कीजिए और जो भी आपका फेवरेट कलर है वो कलर आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे अब मैं ये वाला कलर सेलेक्ट करता हूँ, फिर आपको ओके कर देना है। Then आपको नीचे आना है ए बी फॉन्ट वाले ऑप्शन में और यहाँ से आपको अपना फेवरेट फॉन्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपको नीचे आना है, स्ट्रोक में जाना है। स्ट्रोक में जाने के बाद आपको इसके इनेबल करके व्हाइट कलर को सिलेक्ट करके ओके करना है। फिर आपको शेडो में जाना है, शेडो को भी इनेबल करके व्हाइट कलर को सिलेक्ट करके ओके करना है। उसके बाद आपको ऊपर आना है, यहाँ पे डबल टी लिखा हुआ टेक्स्ट साइज का ऑप्शन आता है, इस पर आप क्लिक कीजिए और इसको अपने अकॉर्डिंग इसका साइज बढ़ा दीजिए। उसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको उसी के बगल में रिलेटिव पोजीशन का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कीजिए और अपर में जो मिडिल का ऑप्शन है इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको ओके कर देना है।
इसके बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और टेक्स्ट में जाना है। टेक्स्ट में जाने के बाद आपको इसको नीचे ले आना है। नीचे लाने के बाद आपको इस पर डबल क्लिक करना है। इसको इरेज करके हम यहाँ पे टाइप करेंगे जल ही जीवन है, उसके बाद कॉमा देके फिर टाइप करेंगे जल है तो कल है। चलिए पहले मैं टाइप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। इतना टाइप करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। Then आपको नीचे सेकंड नंबर वाले टूल पे क्लिक करना है। ए पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे ऑप्शन आता है टेक्स्ट बैकग्राउंड का, इस पर आप क्लिक कीजिए, इसको इनेबल कीजिए और जो भी आपका फेवरेट कलर है वो कलर आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं ये कलर सेलेक्ट करता हूँ, फिर आपको ओके करना है। Then आपको नीचे आना है, यहाँ पे ऑप्शन आता है कलर का, इस पर क्लिक कीजिए और अपना फेवरेट कलर आप सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। उसके बाद आपको नीचे आना है ए बी फॉन्ट वाले ऑप्शन में और जो भी आपका फेवरेट फॉन्ट है वो फॉन्ट आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको ओके करना है। उसी के बगल में आपको स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाएगा, अंडरलाइन का, इटैलिक का और बोल्ड का। तो अगर आप इसको बोल्ड इटैलिक करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैं बोल्ड कर देता हूँ। उसके बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको इसे यहाँ पे एडजस्ट करना है। इसका साइज छोटा करने के लिए आपको नीचे आना है, यहाँ पे डबल टी का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कीजिए, इसको पीछे की तरफ कर दीजिए। तो यहाँ पे इसका साइज छोटा हो जाएगा। उसके बाद आप इसको मिडिल में एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, टेक्स्ट में जाना है, इस टेक्स्ट को इधर ले आना है। उसके बाद आपको इस पर डबल क्लिक करके इसको इरेज करके जो भी आप कोट्स टाइप करना चाहते हैं जल के लिए वो आप टाइप कर सकते हैं। चलिए मैं ये वाला कोट्स टाइप कर देता हूँ, फिर आपको इसे एडजस्ट कर देना है। तो चलिए मैं इसे एडजस्ट कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। उसके बाद आपको नीचे सेकंड नंबर वाले टूल पे क्लिक करना है, ए पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे ऑप्शन आता है अलाइन का, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे जो मिडिल का ऑप्शन है इस पर क्लिक कीजिए, ओके कीजिए। उसके बाद आपको ए बी फॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है और जो भी आपका फेवरेट फॉन्ट है वो फॉन्ट आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट करता हूँ, फिर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे ऑप्शन आता है लाइन स्पेसिंग का, इस पर आप क्लिक कीजिए और थोड़ा सा लाइन स्पेसिंग आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने 15 कर दिया है। उसके बाद आपको ओके करके नीचे आना है, फिर आपको कलर में जाना है। कलर में जाने के बाद अब अपना फेवरेट कलर दे दीजिए, जो भी आपका फेवरेट कलर है। उसके बाद आपको ओके करना है। Then आपको नीचे आना है, यहाँ पे ऑप्शन आता है स्ट्रोक, इस पर क्लिक कीजिए, इसको इनेबल करके व्हाइट कलर को सिलेक्ट करके ओके कीजिए। फिर आपको शेडो में सेम आपको वही प्रोसेस करना है और उसके बाद आपको इसे एडजस्ट कर देना है। इतना करने के बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ से ये वाला पीएनजी लेना है, ओके करना है और जूम करके इसको सेट कर देना है इस तरीके से। इतना करने के बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है और यहाँ से आपको खुद के फ़ोटो का पीएनजी सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप कोई सा भी साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैं वन रेशियो वन वाला साइज़ सेलेक्ट करता हूँ। फिर आपको इसको छोटा करके यहाँ पे लगा देना है। तो चलिए इसे मैं लगा देता हूँ। अब दोस्तों आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। पहले नंबर पे जो ऑप्शन आता है टेक्स्ट का, इस पर क्लिक कीजिए, इसे नीचे ले आइए। उसके बाद आपको इस पर डबल क्लिक करना है, इसको इरेज करके हम यहाँ पे टाइप करेंगे अभिवादक और अपना नाम टाइप कर लेंगे। तो चलिए पहले मैं टाइप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। इतना टाइप करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। Then आपको नीचे सेकंड नंबर वाले टूल पे क्लिक करके नीचे आना है, कलर में जाना है और जितना टेक्स्ट आप सेलेक्ट करेंगे उतने ही टेक्स्ट में कलर आएगा। जैसे मैंने अभिवादक को सिलेक्ट किया, उसके बाद अगर यहाँ पे मैं रेड कलर सेलेक्ट कर लूँ तो यहाँ पे सिर्फ अभिवादक में ही रेड कलर आएगा।
उसके बाद अगर मैं अपना नाम सेलेक्ट करूँ और यहाँ पे मैं जो सा भी कलर डालना चाहता हूँ वो कलर मैं डाल सकता हूँ। जैसे मैंने ये वाला कलर डाल दिया है ब्लू कलर, तो ये वाला कलर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ग्राफिक्स डिजाइनर में जो सा भी कलर आप डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। जैसे मैं ग्रीन कलर डाल देता हूँ। उसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको नीचे आना है स्ट्रोक में, स्ट्रोक में इनेबल करना है इसको वाइट कलर को सिलेक्ट करके, फिर आपको शेडो में जाना है, इसको भी इनेबल करके वाइट कलर को सिलेक्ट करके ओके कर देना है। उसके बाद आपको इसको छोटा करके यहाँ पे लगा देना है। दोस्तों अगर आप इसका फ़ॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो आपको ए बी फॉन्ट वाले ऑप्शन में आना है और जो भी आपका फेवरेट फॉन्ट है वो फॉन्ट आप सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको एडजस्ट कर देना है। तो चलिए इसे मैं एडजस्ट कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं आपका पोस्टर बनके रेडी हो चुका है। कुछ इस तरह का आपका पोस्टर बना है। अब इस पोस्टर को सेव करने के लिए आपको ऊपर में शेयर का बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए, डिफॉल्ट पे क्लिक कीजिए, अल्ट्रा को सिलेक्ट कीजिए और सेव टू गैलरी कर दीजिए। इससे होगा ये कि आपका जो ये पोस्टर बना है वो अल्ट्रा एच डी क्वालिटी में आपकी गैलरी में सेव होगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye and tata दोस्तों, थैंक यू.